Tasmanian tiger, dodo, passenger pigeon, dinosaur already millions year ago extinct हो चुके हैं। तो क्या human extinction पॉसिबल नहीं है? ऑफ कोर्स पॉसिबल है। इसके पीछे के जो पॉसिबल फैक्टर है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो hello and welcome back to another video, this is Bhuvan Pratap Mishra. चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। वैसे तो ultimate fate of earth and humanity is complex topic, but जो कि पॉसिबल फैक्टर है उसके बारे में मैं बात करूंगा आपसे। तो पहला जो पॉसिबल फैक्टर है वो है न्यूक्लियर वॉर। कई सारे देश लगातार न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर न्यूज़ में रहते हैं, जैसे कि रसिया हो गया, अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, इधर नॉर्थ कोरिया हो गया। तो लगातार कई ऐसे देश हैं जो अपने न्यूक्स के डेवलपमेंट के लिए लगातार न्यूज़ में रहते हैं। तो अगर लार्ज स्केल में कोई ऐसा न्यूक्लियर वॉर होता है तो वह humanity के एंड का कारण बन सकता है। लार्ज स्केल न्यूक्लियर वॉर दोनों को ही डिस्ट्रॉय करने का काम करेगा, planet as well as inhabitant, यानी कि human यानी कि मानव, इनको दोनों को डिस्ट्रॉय करने का काम करेगा। इसके थ्रू निकलने वाले रेडिएशन बहुत हार्मफुल होंगे, जिनका हार्मफुल इफेक्ट पड़ेगा इनहेबिटेंट के ऊपर और अर्थ के ऊपर। तो यह एक पहला फैक्टर था। दूसरा जो फैक्टर हो सकता है वह हो सकता है पैंडमिक्स। जैसा कि हाल ही में पूरे वर्ल्ड ने कोरोना पैंडमिक से सफ़र किया, कुछ सालों पहले प्लेग पैंडमिक ने कुछ इसी तरह लोगों को परेशान किया था। तो ऐसे ही फ्यूचर में कोई ऐसा पैंडमिक होगा जिसकी वैक्सीन बना पाना मुश्किल होगा या पॉसिबल होगा लेकिन लेट में पॉसिबल होगा, तो जिसके कारण एक बहुत ही वाइड रेंज में लोगों की डेथ होंगी, जिसके कारण भी humanity को खतरा हो सकता है। Environmental चेंज भी इसका एक कारण हो सकता है, जैसे कि climatechange हो रहा है day by day, global warming, extreme weather events जैसे कि बेमौसम बरसात और हीट वेव्स का आना हाल ही में, जिसके कारण कई लोगों की मौत भी हुई है। तो ये सारे सिचुएशन होंगे। और डिप्लीशन ऑफ रिसोर्स के कारण जो इसका इम्पैक्ट पड़ेगा वो वाटर की अवेलेबिलिटी, इकोसिस्टम और एग्रीकल्चर पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, जो लीड करेंगे सोसाइटल कोलैप्स में। अगला रीजन हो सकता है एस्ट्रॉयड इम्पैक्ट। एस्ट्रॉयड या कॉमेट इम्पैक्ट अगर हुआ पृथ्वी पर तो मैसिव डिस्ट्रक्शन करेगा। ये माना जाता है कि, कि जो डायनासोर्स का extinction हुआ है वो भी एस्ट्रॉयड इम्पैक्ट के कारण ही हुआ है। तो ऐसा पॉसिबल है कि human extinction भी एस्ट्रॉयड इम्पैक्ट के कारण पॉसिबल है। जैसे day by day human technological advance होते जा रहे हैं, वैसे ही technological risks भी बढ़ते जा रहे हैं। तो ये भी एक अगला फैक्टर हो सकता है human extinction का। जैसे जैसे हम लोग artificial intelligence को ट्रेंड करते जा रहे हैं और कई सारी टेक्नोलॉजी जैसे बायोटेक्नोलॉजी हो गई, नैनो टेक्नोलॉजी हो गई, इन सारी चीज़ों में भी एडवांसमेंट होता जा रहा है। अगर इनको प्रॉपरली मैनेज नहीं किया गया तो ये भी एक कारण बन सकते हैं human के extinction का। वाल्कनोज के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, उसी का एक बिगर फॉर्म है सुपर वाल्कनो। अगर उसका इरप्शन होता है तो वो रिजल्ट करेगा ग्लोबल क्लाइमेट डिस्ट्रप्शन और मास extinction में। The next factor in this series is cosmic events, जैसे कि गामा रेज हो गया और नियर बाई सुपरनोवा हो गया। इसका जो होंगे डिवास्टिंग इफेक्ट होंगे अर्थ के इकोसिस्टम पर और एटमॉस्फेयर पर, तो ये भी एक फैक्टर की लिस्ट में हमारे शामिल है। Last factor of this video but not the last factor of possible factors of human extinction.
जो कि है रिसोर्स स्कार्सिटी, यानी कि एसेंशियल रिसोर्सेज की कमी, जैसे कि वाटर हो गया, मिनरल, एनर्जी, इन सभी रिसोर्सेज की कमी could lead to conflict and instability. इन सभी चीज़ों के बावजूद ध्यान देने वाली बात यह भी है कि इन सभी पोटेंशियल थ्रेट को मिटिगेट और प्रिवेंट करने के लिए कई सारे एफर्ट किए जा रहे हैं, जैसे कि इंटरनेशनल cooperation और साइंटिफिक रिसर्च और प्रिपेयर्डनेस planning के थ्रू इन सभी को मिटिगेट और प्रिवेंट किया जा सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you for watching.